कल मैंने सुबह के सत्र में सदगुरु KABIR के बारे में कुछ चर्चा करने का प्रयास किया था, KABIR कौन और KABIR पंथी कौन। दूसरे सत्र में मैंने सदगुरु KABIR की एक साखी लिया था, करो बहिया बल आपनी छाण बिरानी आश, जाके आंगन नदिया बहे सोकस मरे प्यास। अभी सदगुरु KABIR साहब के बीजक से ज्ञान चौंतीसा में एक पंक्ति है, उस पर थोड़ी चर्चा करेंगे। सदगुरु KABIR के ज्ञान चौंतीसा में एक पंक्ति है। ज्ञान चौंतीसा में चौंतीस अक्षर के माध्यम से सदगुरु KABIR ने संदेश दिया है। उसकी एक पंक्ति, मानव मित मितयो न छोड़े कमो गांठी न खोले हो। इस एक पंक्ति में इतना गहरा अर्थ छिपा है, आदमी का जीवन बन जाता है। यदि कोई जीवन में आचरण करना शुरू कर दे तो सदगुरु KABIR के एक एक वाणी में अमृत भला हुआ है, अमृत घुला हुआ है, जीवन का नैया ही पार हो जाएगा। सदगुरु KABIR साहब कह रहे हैं, मान्यवरगण, मानव मित मितयो न छोड़े। ऐ मान्यवरगण, सबको संकेत करते हुए कह रहे हैं, मानव मित मितयो न छोड़े, अपने मित्र से मित्रता मत छोड़ना। सदगुरु KABIR की पहली बात, ऐ मान्यवरगण, अपने मित्र से मित्रता मत छोड़ना। दूसरी बात सदगुरु KABIR कहते हैं, कमऊ गांठी न खोले हो। कभी घर में राग की, द्वेष की, हिंसा की, जलन की, काम की, क्रोध की, लोभ की, मोह की गांठें मत खोलना। सदगुरु KABIR की पहली बात, मान्य सबको संकेत कर रहे हैं कि अपने मित्र से मित्र से मित्रता मत छोड़ना। आपका मित्र कौन, पहली बात। यदि कोई साधक है, साधना मार्ग में चलता है तो उनका मित्र होते हैं संत गुरुजन। लेकिन कोई गृहस्थ जीवन जी रहा है, परिवार में है, तो उनके सबसे असली मित्र होते हैं परिवार में रहने वाले बच्चे, पत्नी, परिवार के सदस्य। सदगुरु KABIR साहब कह रहे हैं कि अपने मित्रों से मित्रता मत छोड़ना। और आज हम सब मित्रता तोड़ने में लगे हैं, इसीलिए घर शमशान गृह बन रहा है, घर परिवार के रूप में तब्दील नहीं हो पा रहा है, घर परिवार सूना होता चला जा रहा है और घर परिवार रेस्टोरेंट और होटल बनता चला जा रहा है। आज सब घर होटल और रेस्टोरेंट बन रहा है, घर घर नहीं रह गया है।
घर घर नहीं रह गया है, सबका घर रेस्टोरेंट और होटल तक बनता चला जा रहा है। यदि घर में चार बहू और बेटे हैं तो चारों बहू और बेटे का भोजन अलग अलग कमरे में जाता है, तो इसको रेस्टोरेंट ही तो कहा जाएगा। आपका घर मंदिर है, आपका घर मंदिर है, पूरा घर मंदिर है और घर में रहने वाले सारे सदस्य देवी देवता है। सदगुरु KABIR साहिब इसीलिए कहते हैं कि अपने मित्रों से मित्रता मत छोड़ना। हम मित्रता छोड़ते चले जा रहे हैं, इसलिए अपने ही पराये लगने लग रहे हैं, इसलिए अपने ही पराये लगने लग रहे हैं। और इसी का परिणाम है हमारे भारत देश में विकास कहा जाए या उत्थान कहा जाए या पतन कहा जाए, वृद्ध आश्रम बढ़ते चले जा रहे हैं। इसके मूल में है हम सब की अपनी कमजोरी। हमने अपने जीवन को तराशा नहीं, अपने जीवन को सींचा नहीं, जीवन को संवारा नहीं, जीवन को सुंदर नहीं बनाया, बाहरी चमक दमक को बस सुंदर बनाया। इसलिए बाहर तो चमकता रह गया, अंदर खाली हो गया पूरा। बाहर से लग रहा है कि बहुत संपन्न परिवार है, सब कुछ अप टू डेट है, लेकिन अंदर कोई झांक करके देखता है तो लगता है बहुत विपन्न परिवार है, विपन्न है बिल्कुल। एक दूसरे के बातें नहीं होती, एक दूसरे से वार्ताएं नहीं होती, एक दूसरे से मुस्कुराहट नहीं चेहरे में। जीवन एकदम शमशान गृह जैसे, घर में किसी शमशान गृह में किसी की वार्ताएं नहीं होती, वैसे ही घर बनता चला जा रहा है, वैसे ही घर बनता चला जा रहा है। आज अवसर मिला है जीवन को संवारने का, जीवन को सींचने का, जीवन को तराशने का। हम अपने जीवन को तराशते नहीं हैं, बाहरी चीजों को तराशते हैं। आपको पता होगा जब आप बाहरी चीज तराशते हैं तो उसका कीमत कैसे बढ़ता है। यदि वैसे ही जीवन को तराश देते तो जीवन का कीमत बढ़ जाता। जो तिलमा ही तेल है, अभी साहब ने कहा, जो चकमक में आग, तेरा साईं तुझ में जाग सके तो जाग। आज अवसर है, जाग सकते हैं, आज भी हमारे पास अवसर है। कोई ये मत सोचे कि मैं बुढ़ापा की अवस्था में आ गए हूं, अब मेरे जीवन के नैया कैसे पार होगा। एक आदमी नदी किनारे बैठा था, नदी किनारे बैठकर सुबह सुबह का समय था, लगभग लगभग पांच बजे का समय। नदी किनारे बैठ करके वहां पर बैठा था। वहां पर कुछ कांच की गोलियां पड़ा था, उन कांच की गोलियों को नदी में फेंकता और नदी में वो कांच की गोलियां तरंगायित होता। एक बार पानी में डूबता, फिर उछलता, फिर डूबता, फिर उछलता, फिर डूबता। उसको बड़ा आनंद आ रहा था। ना जाने उन्होंने कितने कांच की गोलियां नदी में फेंक दिया। जब सुबह सुबह छह साढ़े छह के समय सूर्य जब उगता है तो प्रकाश के किरणें उन कांच के गोलियों में पड़ने से कांच के गोलियां चमकता हुआ दिखता है। उनके पास शेष उस समय दो कांच के गोलियां बचा है। वह देख करके अचंभित हो उठता है कि मेरे पास में जो कांच की गोलियां वो साधारण गोलियां नहीं, एक बेशकीमती है, ये बेशकीमती जौहरी है, कुछ न कुछ महत्वपूर्ण कांच के गोलियां है। उन कांच को गोलियों को लेता है और जौहरी के पास जा करके उन कांच को गोलियों को बदल करके कुछ पैसा लाता है, उनसे लाखों रुपया मिलता है। साधारण कांच की गोलियां नहीं, वो मानो हीरा है। ये कोई कहानी नहीं, ये हम सबके जीवन की कहानी है। ये उन कांच के गोलियों को बदलता है और बदल करके ला करके घर का निर्माण करता है, सुंदर घर बनाता है, गाड़ी लेता है, अपने बच्चों की पढ़ाई लिखाई की सबकी व्यवस्था करता है। ना जाने वैसे वैसे कितने कांच की गोलियां हमने फेंका है, ना जाने वैसे वैसे कितने कांच की गोलियों को फेंक दिया। और आज हमारे पास में कांच की गोलियां क्या है, हमारा जीवन। दस साल गंवा दिया, बालापन गायब, जवानी गायब, अधेड़पन गायब, अब बुढ़ापा के करीब आ गए हैं। आज भी अवसर है, आज भी अवसर है, यदि बदलना चाहे तो, जीवन में यू टर्न लाना चाहे तो आज भी बदल सकते हैं। आज भी हम अपने जीवन में चार चांद लगा सकते हैं। हमने जीवन को बदला नहीं, जीवन को संवारा नहीं, इसलिए जीवन का महत्व पता नहीं चलता है। उन कांच के गोलियों को बदल करके व्यक्ति अपना जीवन संवारता है। हमारे पास हर चीज का कीमत पता है हमको, हम सबको हर चीज का कीमत पता है, हम सबको हर चीज का कीमत पता है। गाड़ी का, घोड़े का, मकान का, दुकान का, कपड़े का, सोने का, जेवर का, हर चीज का कीमत पता है। लेकिन जिसका कीमत पता होना चाहिए उसी का कीमत पता नहीं है। अपने जीवन का कीमत पता नहीं है। बस हर चीज का कीमत पता है लेकिन अपने जीवन का कीमत पता नहीं है। इसलिए जीवन आदमी हर चीज का कीमत जानता है। जब गाड़ी लेता है तो पेट्रोल के जगह डीजल नहीं डालता है, मिट्टी तेल नहीं डालता है, लेकिन अपने जीवन का कीमत नहीं होता है तो उसमें जैसे कोई भट्टी भट्टी हो, चूल्हे, उसमें सब कुछ डाल दो, वैसे ही आदमी उसमें शराब भी डाल देता है, मांस भी डाल देता है, गांजा भी भर देता है और जो चाहे सब अंदर डाल देता है। अपने जीवन का कीमत पता नहीं। हर चीज का कीमत पता होता है। जब आदमी एक साधारण सा लोहा लेता है, साधारण सा सिंपल लोहा, उसको कबाड़ी के पास बेचता है तो वही लोहे बीस रुपए किलो पर जाता है। लेकिन वही लोहे को किसी दुकानदार के पास ले जाकर के आकार दे दिया जाता है, लोहा वही है, आकार दे दिया गया, तराश दे दिया गया, तराश तराश दिया गया, कीमत अस्सी रुपये किलो पे लेते हैं आप।
सूरत डायमंड सिटी के नाम से जाना जाता है। वहाँ हमारा आश्रम है, KABIR आश्रम। वहाँ एक व्यापारी आए और सोने के व्यापारी बहुत लोग हैं, हीरे के व्यापारी जो हीरे के काम करते हैं। अभी हीरे के बहुत बड़े व्यापारी हैं गोविंद भाई ढोलकिया, उन्होंने श्री राम मंदिर के लिए ग्यारह लाख रुपया दिया था। अभी वर्तमान में हमारे भक्त बहुत लोग हैं जो हीरे के व्यापारी है, हीरे ला करके दिखाए। उन्होंने कहा साहब जी ये मेरे पास में सबसे बड़ा हीरा है, इसका कीमत करीब करीब अभी दो लाख रुपया है और इसी हीरे को तराश दिया जाएगा तो पांच लाख छह लाख रुपया हो जाएगा। इस हीरे के छप्पन पहल निकलेंगे और सभी पहल चमकदार होंगे। हीरे को तराशने पर हीरे का कीमत बढ़ जाता है। चलो वो बहुत दूर बात है, हीरे तो जीवन भर कुछ लोग नहीं देख पाएंगे, पानी तो देखे हैं। जब आप नल में खोलते हैं पानी, ना जाने कितने हजार लीटर पानी ऐसे ही उड़ेर देते हैं। जब वही पानी को फिल्टर कर दिया जाता है, वही पानी को तराश दिया जाता है, रिफाइंड कर दिया जाता है और बिसलेरी बोतल में भर दिया जाता है, बीस रुपये बीस बीस लीटर के बोतल पे तो सौ रुपये पचास रुपये पे जाता है। वही पानी है, ऐसा ही मार्का लगा हो, एक लीटर के बोतल पे भर दिया जाता हो, बीस रुपये लीटर पे जाता है। वही पानी रेलवे स्टेशन से एयरपोर्ट पे चला जाता है, पानी वही जगह बदलने से पचास रुपये लीटर पड़ जाता है। जगह बदल दिया, तराश दिया गया, रिफाइंड कर दिया गया, कीमत बढ़ गया। आपका भी जीवन वैसे है, आपका भी जीवन वैसे। अभी हमारे भारत देश में पेट्रोलियम बॉयलर के रूप में आता है तो लगभग पड़ता है तीस से बत्तीस रुपया पड़ता है, लेकिन वही पेट्रोलियम को तराशने के बाद आपके घर पहुंचते पहुंचते एक सौ तीस रुपया। हम सब चीज का कीमत जानते हैं, सब चीज का कीमत जानते हैं। धान का कीमत जानते हैं, धान से करगा निकाल देते हैं, तराश देते हैं, वो बीज के रूप में कितने महंगा में बिकता है। क्या जीवन का भी कीमत जाना है? जीवन को तो यूं ही गंवा दिया है, जीवन को तो यूं ही बर्बाद कर दिए हमने। और अपने जीवन को तो बर्बाद करते हैं, साथ साथ आने वाले पीढ़ी को भी तबाह कर डालते हैं, आने वाली पीढ़ी को भी तबाह कर डालते हैं। एक ऐसा विचारधारा मिलता है जहां भ्रांति, कर्मकांड, पाखंड नहीं, सिर्फ जीवन को तराशना है, उसके बाद भी हम नहीं तराश पाते हैं। सदगुरु KABIR के मैंने साखी पंक्ति कहा था कि मानो मित मितयो न छोड़े, कमौ गांठी न खोले हो। अपने परिवार से कभी मित्रता मत छोड़ना, परिवार ही आपके साथ देंगे, पड़ोसी तो बस देखते रह जाएंगे और हंसी मजाक करते जीवन निकाल देंगे। आपके भाई ही आपके काम आएंगे, आपके बच्चे ही आपके काम आएंगे, आपके माँ बाप ही आपके काम आ जाएंगे आएंगे। कितना भी विषम परिस्थिति में हो, यदि आप माँ बाप को ठुकरा देते हैं, लेकिन माँ बाप कभी बच्चे को नहीं ठुकराते हैं, कभी बच्चे को नहीं ठुकराते हैं।
आंसू पी पी करके जीवन भर जी लेते हैं, लेकिन कभी भी अलग रह करके खा लेते हैं, लेकिन कभी उस संपत्ति का दुरुपयोग नहीं करते हैं। सोचते हैं मेरे जाने के बाद मेरे बच्चे इस संपत्ति का यूज करेंगे। माँ बाप वो होते हैं। माँ बाप कभी कटु सत्य कभी कटु वचन कह दिए, उनको सुनने का क्षमता रखिए। सहता वही है जिसमें जान होती है, अकड़ना तो मुर्दों की पहचान होती है। जो पत्थर तराशा जाता है, जो पत्थर छीनी और हथौड़ी का चोट सहता है, वो भगवान का मूर्त बन जाता है। और जो पत्थर छीनी और हथौड़ी का चोट नहीं सहता, टूट जाता है, उसे रोग लोग उसे पैरों पे कुचल करके आगे बढ़ते हैं। मंदिर के सीढ़ियों पर निर्माण होता है। आप यदि जीवन को तराशते हैं, आप यदि माँ बाप का सहते हैं, आप यदि अपने बच्चों को प्यार देते हैं, अपने बच्चों को समय देते हैं, तो आपका घर घर बना रहता है, मित्रता का भाव होता है। आप अपने घर में पहले आपकी पत्नी है तो आप पहले पति और पत्नी नहीं, आप पहले मित्र हैं। आपके बच्चे आपके जोड़ हो गए तो आपके बच्चे आपके मित्र हैं, आपके माता पिता आपके मित्र हैं। उनके पहले आज्ञाओं का पालन करिए, उनको प्रेम दीजिए, सम्मान दीजिए, और मित्रता बने रहेगी तो घर बना रहेगा। मित्रता टूट जाएगी तो घर उजड़ने में समय नहीं लगेगा। मित्रता जहां है वहां सबसे बड़ी मित्रता होती है। इस दुनिया में मित्र से अलावा और कोई ऐसा नहीं है जिसको सारी बात बताया जाए। मित्र को ही सारी बात बताई जाती है। माँ और पिता को उतनी बात नहीं बताया जाता और पत्नी को और बच्चे को उतना बात नहीं बताया जाता जितना बात अपने मित्र को बताया जाता है। आपका मित्र कोई भी हो सकता है, आपका मित्र पड़ोसी हो सकता है, आपका मित्र माँ और पिता हो सकते हैं, आपके मित्र आपके पत्नी और पति हो सकते हैं, आपके मित्र आपके बच्चे हो सकते हैं। अपने मित्रों से मित्रता मत छोड़ना, अपने मित्रों से मित्रता मत छोड़ना। सदगुरु KABIR का बस यही संकेत है, हम मित्रों से मित्रता छोड़ देते हैं, परिवार उजड़ने में समय नहीं लगता है। माँ बाप गलत दिशा में चले जाते हैं, पति और पत्नी में मित्रता नहीं, आपस में लड़ाई, महाभारत युद्ध चलता है, बच्चे नरक का जीवन जीते हैं। माँ और पिता में प्रेम नहीं, बच्चे नरक का जीवन जीते हैं। मित्रता चाहिए, मित्रता के अभाव में सब टूट करके बिखर जाएगा, समय नहीं लगेगा। और यदि आपके घर में मित्रता नहीं है तो उस घर में बच्चे संस्कारवान भी नहीं होंगे। इस चीज को भी याद रखिएगा, उस घर के बच्चे संस्कारवान भी नहीं हो सकते। जिस घर में महाभारत युद्ध चलता है रोज, उस घर के बच्चे कैसे संस्कारवान होंगे? जिस घर में माँ बाप का सम्मान नहीं, उस घर में बच्चे कैसे संस्कारवान होंगे? और हर माँ बाप के लफ्जों में रहता है, हर माँ बाप के लफ्जों में हमारे बच्चे हमारा कहाँ नहीं मानते।
आपने कब सिखाया है कि आपके बच्चे आपका कहाँ माने? आपने तो सिखाया ही नहीं है। आपने जो सिखाया बच्चे आपके करते हैं। आपने जो सिखाया बच्चों को आपके बच्चे वो करते हैं। आपने सिखाया मकान कैसे बनाना चाहिए, आपके बच्चे सिंगल मंजिल से डबल मंजिल मकान बनाते हैं। आपने सिखाया जमीन कैसे खरीदना चाहिए, आपके बच्चे जमीन खरीदने के तरीका जानते हैं। आपने सिखाया पैसा कैसे कमाना चाहिए, आप कमाते थे पच्चीस हजार रुपये आपकी सैलरी थी, आपके बच्चे पचास हजार रुपये कमाते हैं। आपने सिखाया कैसे जीवन को जीना चाहिए, चीज ये चीज सिखाया ही नहीं। आपने बच्चे को मोबाइल सिखाया, मोबाइल सीखे। आपके पास कीपैड था ना, आज के बच्चे एक एंड्रॉयड मोबाइल पकड़ते हैं। आपके घर में मोटरसाइकिल था, आज के बच्चे फोर व्हीलर लेने का हिम्मत रखते हैं। आपने सिखाया है, कोई नहीं सिखाया है। बच्चे पैदा होते हैं उसको शिक्षा दिया जाता है, संस्कार नहीं दिया जाता है। बच्चे पैसा बनाने की फैक्ट्री बनाया जाता है और पैसा बनाने की फैक्ट्री से सिर्फ नौकर बन सकता है, इंसान नहीं बन सकता है। तब कहते हैं कि हमारे बच्चे हमारा कहा नहीं मानते। कब आपने बच्चे को जीवन को कैसे जीना चाहिए चीज सिखाया? कब आपने बच्चे को सिखाया कि जीवन को कैसे तराशना चाहिए, जीवन को कैसे व्यवस्थित ढंग से जीना चाहिए? कब आपने सिखाया कि माँ बाप की कभी आरती उतार लेना चाहिए? कब आपने सिखाया कि माँ संत गुरुजनों के सानिध्य में जा करके बैठना चाहिए? आपने सिखाया ही नहीं। कब आपने अपने बच्चों को कभी वृद्ध आश्रम में, कभी अनाथालय में, कभी आश्रम में ले जाकर के दिखाए कि वृद्ध आश्रम में माँ बाप के बिना बच्चे कैसे तर वृद्ध आश्रम में बच, माँ बाप बच्चे के बिना कैसे तरसते हैं, व्याकुल होते हैं, और अनाथालय में ले जाकर के कब दिखाए कि बच्चे अपने माँ बाप के लिए कैसे तरसते हैं? आश्रम में ले जाकर के आपने कब पढ़ाया सिखाया कि संत जन कैसे सेवा स्वाध्याय और साधना करते हैं, जीवन में वैराग्य साधना की त्रिवेणी में डुबकी लगाते हैं और जीवन को तराश करके ऊपर ले जाते हैं, इस दुनिया के झंझट से हट करके अपने जीवन का निर्वाण की स्थिति पे जाते हैं। कब सिखाया? आपने सिखाया ही नहीं, आपने सिखाया ही नहीं। मैं उस दिन भी कहा था, बच्चे पैर छू रहे हैं, आशीर्वाद ले रहे हैं, माँ बाप के मुख से पान गलगला रहा है, थूक रहे हैं, आशीर्वाद दे रहे हैं, कौन सा आशीर्वाद देंगे आप? मैं छोटी सी मोटी सी बात कह रहा हूं, जीवन को तराशिए आप। आज अवसर मिला है, प्रेम से जिए। वो माँ बाप है, जब लड़की शादी करके लाते हैं, घर में बड़े सपने संजोए रहते हैं, मेरी बहू आएगी घर में, उनके हाथों से प्रेम से खाऊंगी और मेरे घर में बस आनंद ही आनंद होगा। वही घर में आने के बाद में बहू एक कटु वचन नहीं सह पाती है, घर टूट करके बिखर जाता है। मैं एक चीज बताऊं, आप कुछ माताओं को, बहनों को तीन बार अवसर मिलता है, तीन बार अवसर मिलता है घर बनाने का, तीन पीढ़ी को सुधारने का।
तीन पीढ़ी को सुधारने का। पहले तीन बार उनका जन्म होता है, पहले कन्या के रूप में, दूसरे बार गृहिणी के रूप में, तीसरे बार माँ के रूप में, तीन बार जन्म होता है। और घर को अधिकतम तोड़ने वाली माँ होती है, बहनें होती है। क्षमा चाहता हूँ, लेकिन ये भी जानिए घर को बनाने वाले भी आप ही लोग होते हैं। आप ही लोग घर के वातावरण बदलते हैं, आप ही लोग घर को सजाते हैं, आप ही लोग बच्चे को प्यार देते हैं। और चाहे तो अपने पत्नी को, अपने बच्चे को, सबको बद, अपने पति को, पत्नी को, पति को, बच्चे को, सबको बदल सकते हैं। कोई शराबी हो, कह दो अगले दिन शराब पी करके आना तो तुम घर में मत घुसना, चंडी का रूप धारण कर लेना, कोई आपके पति में हिम्मत नहीं कि वो शराब पी करके घर में आ सके। आप अवसर देते हैं उसको, आप बिगाड़ते हैं। छोटी छोटी बातों को, माँ की बातों को, पिता की बातों को उनके कान में भरते हो, टेंशन में आकर के, दबाव डिप्रेशन में आकर के। एक तो दिन भर काम करके आता है, उसका डिप्रेशन उनके ऊपर रहता है, ऑफिस का, खेत का, खलिहान का डिप्रेशन रहता है। घर में आते हैं उनको ऊपर और डाल देते हैं, उड़ेड़ देते हैं सारे घर का कचरा। वो आदमी कैसा सा है तो क्या करता है, बाहरी से ही डोज लगा करके आता है। <laughs> वहां जाने पर तो फिर उड़ेड़ेंगे। एक तो ऐसा सर भारी लग रहा है, घर में आने के पास उसको शीतल पानी चाहिए, प्रेम चाहिए, प्रेम का फव्वारा चाहिए, घर में गरम गरम भोजन चाहिए। घर में भोजन तो आप देते हैं, लेकिन भोजन के साथ साथ में जहर भी उनको खिलाते हैं। तुम्हारे माँ ने ऐसे कहा, तुम्हारे पति ने, तुम्हारे भाई ने ऐसे कहा, तुम्हारे भाभी ने ऐसे कहा। क्यों आप घर को मानो मित मितइयो न छोड़ो, मितइयो न छोड़े, अपनी मित्रता कभी मत छोड़ना। वो माँ होती है, बड़ी सोचे रहती है, बड़ी लंबी उड़ान भरती है कि मेरे घर में बहू आएंगे, उसके बाद में सुकून से आनंद से जिएंगे। और माँ बाप खून पसीना एक करके आपको घर के मालकिन बना देती है। मैं तीन बात कहा। पहला जन्म होता है उनका कन्या के रूप में। जब कोई घर में बेटी जन्म लेती है तो कन्या के रूप में लेती है, पंद्रह से पच्चीस साल तक घर में रहती है और उस घर के जीरो से पच्चीस साल तक, लेकिन पंद्रह से पच्चीस साल एक ऐसी अवस्था है जो होश की अवस्था होती है। उस समय अपने घर के माहौल को बदल सकती है, घर के रहन सहन के लोगों को, वार्ताओं को बदल सकती है। एक बार पहले बार जन्म उस घर में एक जननी को सुधार सकती है, एक संस्करण बदल सकती है, पहला। दूसरा, जब वही लड़की शादी होकर के, विवाह होकर के किसी के घर में जाती है तो लगभग फिर से उनका नया जन्म होता है पच्चीस साल के बाद। उस घर में जा करके उस घर के वातावरण को बदल सकती है, सेवा भाव से, प्रेम से सबके दिल को जीत सकती है, उस घर में एक नए स्वर्ग का माहौल बना सकती है, आनंद बिखेर सकती है। लेकिन माँ ही उनको पहले से ऐसे से घूंट पिला करके भेजती है, देखो तुम्हारी देरान ऐसे कहे तो ऐसे बोलना, जेठान ऐसे कहे तो ऐसे बोलना, तुम्हारी माँ ऐसे कहे तो ऐसे बोलना। वो घर नरक का द्वार बन जाता है।
दोबारा घर सुधार सकती है जब शादी होकर के जाती है तब। और तीसरा बार उनको अवसर मिलता है जब उसी उसी घर के बहू के कोख से माँ के रूप में जब बनती है, उसके कोख में एक बच्चा आता है, तब वो तीसरी पीढ़ी को सुधार सकता है। आप लोग सोचिए कितने बार अवसर मिलता है। एक माँ अमेरिका में रहती है, और जब भी इंडिया आती है तो अपने बच्चे को कहती है, बेटी को कहती है, बेटी मेरे साथ कभी इंडिया चलोगी? उनकी बेटी जानती है माँ ऊपर से बोल रही है, अंदर से नहीं बोल रही है। उनकी बहू, उनकी सासू माँ बोलती है, बेटी तुम्हारी माँ कह रही है अमेरिका जाने के लिए जाओ, कुछ दिन घूम करके आ जाओ। वो बेटी बोलती है अपने सासू माँ से, माँ माँ ऊपर से बोल रही है, अंदर से नहीं बोल रही है। माँ कभी नहीं चाहेगी कि मेरी बेटी अपने सासू माँ को छोड़ करके मेरे पास आए। माँ कभी नहीं चाहेगी। उन्होंने मुझे ऐसा शिक्षा और संस्कार मेरे अंदर भरा है, मैं उनके लफ्जों को पकड़ती हूँ। माँ वो कभी नहीं चाहेगी कि अपनी सासू माँ और ससुर को छोड़ करके मेरे पास कुछ दिन के लिए आए, वो कभी नहीं चाहेगी। आप कितने दिन छोड़ना चाहेंगे? एक बार छुट्टी मिले, दो दिन के छुट्टी मिले है, छह दिन बिना वापिस ही नहीं आते हैं। प्रेम करना सीखिए। जब मुसीबत की अवस्था होगी, माताओं से भी निवेदन है, मुसीबत की अवस्था में आपके बेटे ही काम आएंगे, आपके बहू काम, आपके बहू ही काम आएंगे, बेटी काम आने वाले नहीं है। प्रकृति का नियम है, जब समुद्र में ज्वार भाटे लहरें आती है तो नजदीक के गड्ढों को लबालब करते हुए आगे बढ़ती है। आदमी का मन कैसा है? दूर का ढोल सुहावन, नजदीक से लोगों को प्रेम नहीं। अपना पिता अच्छा नहीं लगता, अपने पिता के मित्र अच्छे लगते हैं, अपने बच्चे अच्छे नहीं लगते, अपने मित्र के बच्चे अच्छे लगते हैं, अपनी सासू माँ अच्छी नहीं लगती है, वो माँ अच्छी लगती है जिसे कोसों दूर छोड़ आए हैं। अपने बच्चे उतने अच्छे नहीं लगते हैं, पड़ोसी के बच्चे अच्छे लगते हैं, दूर का ढोल सुहावन है। आपके बच्चे ही काम आएंगे, आपके पति आपके पति ही काम आएंगे, आपकी पत्नी ही काम आएंगे, आपके बहू और बेटे ही काम आएंगे। आपकी बेटी आएगी, दो दिन रहेगी, चार दिन रहेगी, पांचवें दिन बोलेगी माँ मेरे घर में काम है, मैं नहीं रुक सकती, जा रही हूँ। आप अपने बच्चों से प्यार करना सीखिए। एक उदाहरण बताऊं फिर अपनी बात समाप्त करूं। एक जगह एक माँ, बुढ़िया अवस्था थी, बुढ़ापा की अवस्था, नए नए घर में शादी होकर के बहू आती है और शादी होकर के आती है, उसके बाद में उन्होंने, माँ ने कहा, बेटी एक घी से मक्खन से बड़ा घरा भरा हंडा पका देना। घी बन जाता है, मक्खन पक जाता है। उसके बाद में उन्होंने कहा कि इसको उठा करके रसोई रूम में रख देना, बाद में उसको छान करके रख लिया जाएगा। घर में नए नई बहू आई थी, मक्खन उठा मक्खन घी से भरा घड़ा उठा रही थी, घड़ा छूट जाता है, घी पूरा बर्बाद हो जाता है।
एक घटना जीवन को बदल देता है। घी पूरा बर्बाद तो हो जाता है, लेकिन उनका जीवन संवर जाता है, घर घर बन जाता है। कैसे? दौड़ करके माँ आती है और माँ आकर के पूछती है, वो घबरा जाती है, आज तो मेरे खैरियत नहीं, दस लीटर घी बर्बाद हो चुका है, आज मेरे खैरियत नहीं। लेकिन उनके माँ सासू माँ आती है और पूछती है, बेटा तुमको जलत नहीं, कहीं चोट तो नहीं लगी? बहू बोलती है, माँ घी पूरा बर्बाद हो गया, मुझे कोई नुकसान तो नहीं हुआ, ना चोट लगी, नहीं कहीं पर जला भी नहीं है। माँ बोलती है, बेटी घी फिर से हम बना सकते हैं, लेकिन तुम सुरक्षित हो, इससे अच्छी बात क्या है। कुछ वर्षों बाद वही माँ बेड रेस्ट पे चले जाती है और बेड में ही टट्टी पेशाब खाना पीना सब कुछ बेड में, बेड से न उठ सकती है, न चल सकती है, न बोल सकती है, सब कुछ बेड में होता है। उसकी पूरी सफाई करती बहू। एक दिन उनकी माँ आती है देखने के लिए अपने समधिन को, अपने बेटी की स्थिति देखती है कि इतनी गंदगी सफाई करती है, अपनी बेटी को आशीर्वाद देना चाहिए। लेकिन बेटी क्या बोलती है, हमेशा विपरीत दिशा बताती है बहुत माँ अपने बेटी को। उनकी माँ क्या बोलती है अपने बेटी को, बेटी जब तुम अपनी सासू माँ की गंदगी साफ करती हो तो तुमको दुर्गंध नहीं आती है? वो बेटी भी क्या गजब की उत्तर देती है, माँ मुझे दुर्गंध नहीं, उसमें मुझे घी की सुगंध आती है, घी की सुगंध। और पूरा घटना बताती है, मैं पहले बार आई थी तब घी उठा रही थी, घी के घड़ा छूट जाती है, लेकिन माँ कुछ नहीं बोलती हैं। आज वही एक घटना उनके जीवन को बदल देता है। आप प्यार करिए अपने बच्चों से। सदगुरु KABIR की एक पंक्ति, मान्यवरगण अपने मित्रों से मित्रता मत छोड़ना। आपके मित्र आपके पत्नी है, आपके पति है, आपके बच्चे हैं, आपके नाती पोते हैं, आपके परिवार के सदस्य हैं, और समझ में नहीं आता है तो संत गुरुजन है जो सही दिशा में ले जाते हैं। पूरे संसार के लोग धन कैसे कमाया जाए ये टेक्निक बताते हैं, लेकिन संत जन धन का उपयोग कैसे किया जाए इसको बताते हैं। धन का कैसे सदुपयोग किया जाए ये तरीका बताते हैं। बाकी तो सब दुनिया वाले लूटने वाले हैं, लोग अपना यहाँ यहाँ वहाँ करके लूट लेते हैं। पूरे बाजार लगा है, हर जगह बाजार लगा है लूटने वालों की। इसलिए जीवन को संवारिए, जीवन को सींचिए। आज अवसर मिला है, बच्चों से प्यार करना सीखिए। आपके बच्चे इस दुनिया के किसी भी कोने पर चले जाए तो गर्व के साथ कहे कि मैं एक ऐसे माँ बाप के कोख से जन्म लिया हूँ जिन्होंने मुझे शिक्षा और संस्कार दिया, और वो अपने सीना चौड़ा करके कह सके कि धन्य है ऐसे माँ बाप। इसलिए जीवन को कभी मित्रता की गांठ नहीं खोलना है। और सदगुरु KABIR साहब कहते हैं, कमाऊ गांठ ही ना खोले हो। मित्रता बनाए रखना, कभी राग का, द्वेष का, ईर्ष्या का, जलन का, काम का, क्रोध का, लोभ का, मोह का गांठ मत खोल देना।
जिस दिन ये कांट खुल जाएगा उस दिन जहर ऐसा विषाद फैलेगा, घर घर नहीं नरक का द्वार बन जाएगा। पिता पितृ नहीं लगेंगे, पिता पिता नहीं लगेंगे, दुश्मन नजर आएंगे, माँ माँ नजर नहीं आएगी, दुश्मन नजर आएंगे, भाई भाई नहीं लगेंगे, दुश्मन लगेंगे, अपने देरान जेठान देरान जेठान का रिश्ता नहीं रह जाएगा। लगेगा कि ये कब इस घर से विदा हो या कब इस घर से निकले, घर नरक का द्वार बन जाएगा और घर टूट करके बिखरने में समय नहीं लगेगा। और पूज्यवर साहब जी लोग विराजमान हैं। मैं अपनी वाणी को यहीं पर विराम देता हूँ। बोलिए सदगुरुदेव की।